हलो एब्रीबन कैसे हैं आप सब आज बनाने जारी हूँ एक और नई डिजाइन का डोरमेट और देखिए इस डोरमेट में मैंने फिस की डिजाइन डाली हुई है और इसको मैंने बहुती आसान तरीके से बताया है एकदम अलग तरह से दिख रहा है ये तो चलिए इसको स्ट डाल लेंगे और देखिए मुझे ये गले वाली सलाई चाहिए जो दोन तरफ से इस तरह की होती है मुझे तीन सलाई की जरुवत है इसमें तो यहां से देखिए आप मैं पहले तो यह देखिए दो सलाईयों से ही बनाऊंगी आगे इसमें तीन सलाई की जरुवत इधार एक फंदा बढ़ा लिया तो देखिए इस तरह से यह फंदे बढ़ते जाएंगे इसको ऐसे करेंगे यह देखिए ऐसे भूमाया यहां से ऐसे करेंगे तो इस तरह से एक फंदा बढ़ गया दो त्रीन चार पाच छे और देखिए ऐसे बनाएंगे इसको तो यह साथ फंदे हो गए मेरे पास यह देखिए इसी तरीके से हम इसको बना के कंप्लीट करेंगे दोनों तरफ से एक एक फंदा बढ़ाते हुए यह देखिए यहां पर मैंने 21 फंदे तक बना लिया है आप इसको बड़ा बनाएंगे तो आप ज़्यादा फंदे यहां पर कर लीजिए तो यहां पर अब मैं फंदे गटाओंगी यह मैं छोटा बता रही हूँ यहां से दोका एक कर दिया उसके बाद हम ऐसे ही पूरी रो बना लेंगे लाश्ट में फिर से एक फंदा गटाएंगे यहां तक बना लिया यहां पर दोका एक कर देंगे और यहां से हम ऐसे ही बुन लेंगे एक रो में फंदा गटाना है उल्टे तरफ से और सीधे तरफ से ऐसे ही बनाते हुए लाश्ट तक जाएंगे इस तरह से मैंने बना लिया अब मैं यहां से फिर से पलट लूँगी और यहां पर फिर से दोका एक करूंगी और इधर भी दोका एक करूंगी और सीधे तरफ से ऐसे ही बनाऊंगी तो यहां पर मैं लाश्ट का एक फंदे तक इसको बना लिया है अभी मैंने इसको बंद नहीं किया बूल को कट कर दिया आप देखिए इस तरह से यह बनके कम्प्रीट हुआ अब हम यहां से फंदे उठाना इस्टार्ट करेंगे इस जगे से यहां तक फंदे उठाएंगे तो देखिए बीच वाली रो जो सेंटर वाली रो है जहां से मैंने फंदे गठाना इस्टार्ट किया वहीं से ऐसे बाइट कलर से मैं फंदे उठा रही हूँ हर एक रो में से एक फंदा उठाऊंगी दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, और देखिए पंद्रे, पंद्रे फंदे मैंने उठा लिए इस साइड, अब इस फंदे को हम ऐसे बाइट कलर से बुन लेंगे, यहां से यह टाइट कर लेंगे, और इधर से पता चलेगा यह सेंटर का फंदा है, आप देखिए यह मेरा छोटा है, तो यही से फंदे हम इसी सलाई में उठा लेंगे, आपको यह दो सलाईयां लगानी पड़ेंगे, क्योंकि यह बड़ा होगा तो ऐसे उठेंगे नहीं फंदे, यहां से अब हम ऐसे फंदे उठा लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, तो इस तरह से यहां तक हम फंदे उठा इकतिस फंदे हैं, अब हम इस रो को ऐसे ही बुन लेंगे, उल्टा, इस तरह से, पूरी रो कम्प्लीट कर लेंगे, फिर हम आगे की रो में दिखाते हैं, यह देखिए इधर से रो बना ली है मैंने, अब हम यहां से उल्टा बुनेंगे, ऐसे, एक, दो, तीन, चार, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, और देखिए यह पंद्रे, पंद्रे फंदे मैंने इधर के बना ली है, अब देखिए मेरे पास यह सेंटर वाला फंदर आया है, तो यहां पर हम एक फंदे से तीन फंदे करेंगे, तो एक बार हमने ऐसे बुना, और यहां से बुल को इधर किया, एक बार सीधा, अब हम बापस बुल को इधर करेंगे, एक बार फिर से उल्टा, तो यहां से एक फंदे से तीन फंदे हो गए, अब हम इधर के फंदे बनेंगे, तो यहां से हम पूरा उल्टा बनाते हुए, कम्प्लीट करेंगे, यह देखे, यहां तक बना लिया, अब हम इधर से पूरी रो उल्टा बुन देंगे, इधर कुछ नहीं करना, बड़े वे फंदे उल्टे बना लेने हैं, पूरी रो उल्टी बुन नहीं है यह देखे लाश्ट में वे बीच में हम और दिखा देते हैं आपको, यह देखे जो एक फंदे से तीन फंदे किये थे, उनको हमने ऐसे ही बुल लिया, उल्टा, यह देखे इस तरह देखे अब यहां से पूरी रो हम उल्टा बुनते जाएंगे, आप देखे आशे हम इसे फ दस, ग्यारे, पारे, तेरे, चाओदे, पंद्रे, यह देखिए, पंद्रे फंदे हमारे पास थे, और यह देखिए, एक फंदा मैंने यह इधर ले लिया, तीन में से, तो यहां पर इस तरह से 16 फंदे होगे, अब सेंटर वाले फंदे पर हम फिर से फंदा बढ़ाएंगे, तो एक बार हम इसे उल्टा बनेंगे, यहां से बूल ऐसे करेंगे, एक बार सीधा, बापस बूल यहां से ऐसे करेंगे, एक बार उल्टा, यह देखिए, एक फंदे से तीन फंदे, इधर के फंदे उल्टे, और उल्टी रो पूरा उल्टा बनाते हुए हम कंप्लीट करें यह देखिए यहां पर मैंने 12 फंदे बढ़ा दिये हैं 6 इदर और 6 इदर तो देखिए यहां से एक दो तीन चार पांच पांच रो हमारे पास यह आ गई हैं फर्स्ट रो में फंदा बढ़ाया था इसलिए तो यह यहां पर पांच यह आई हैं नहीं तो यह छे आ जाती हैं इस रो में अगर यह देखिए यहां पर मैंने 10 फंदे बढ़ा लिए हैं 5 इदर और 5 इदर दोनों साइड और यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच इस तरह से यह पांच रो बनके कंप्लीट हुई हैं आप यहां से हम दोनों तरब से एक एक फंदा गटाएंगे और यहां पर कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे तो यहां पर ऐसे दो काई कर दिया उसके बाद हम ऐसे ही बुन लेंगे सेंटर तक सेंटर में कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे लाश्ट में जाके हम एक फंदा फिर से गटाएंगे आप जितना बड़ा बनाएंगे तरीका सेम है बनाने का इसी तरीके से बड़ा आप बना सकते हैं जितना बड़ा आपको चाहिए यह देखे इस रो में मैं यहाँ पे कोई फंदा नहीं बढ़ा रही हूँ अब मैं ऐसे ही बनाऊंगी दोनों तरफ एक एक फंदा घटाते हु यह देखे इस साइड हम फिरसे दो काएक कर देंगे ऐसे यहाँ पे दो काएक कर दिया अब हम यहाँ से पूरी रो उल्टा बनाते हुए जाएंगे ऐसे यह देखिए उल्टे तरफ से मैंने यह रो बना ली है अब हम यहां से फिर से दो का एक करेंगे और देखिए इधर भी दो का एक करेंगे इसी तरीके से हम बनाते हुए यहां पे बीच में बारा फंदे रह जाएंगे जब मैं आपको दिखाऊंगे यह देखिए यहां पे मैंने यह बारा फंदों तक फंदे घटा लिए हैं और देखिए यहां पे मैंने पांच सलाईयों में सिर्फ सीधे तरफ से फंदे घटाए हैं बाकी जो सारी सलाईयां निकाली हैं मैंने उनमें मैंने दोनों तरफ से फंदे घटाए हैं उल्डे तरफ से भी और सीधे तरफ से भी तो देखें यहां से मेरे पास अब 2, 4, 6, 8, 10 और 12 बारे बारे फंदे बचें और मैंने बाइट बूल को कट कर दिया अब हम यहां से पिंक कलर की बूल लगा लेंगे ऐसे उल्टे तरफ से लगा रही हूं मैं और इस वाली बूल को हम इसी के साथ ऐसे दबाते हुए आगे तक ले जाएंगे यह देखें यह देखें ऐसे हो गया आप देखिए हम इसमें दोनों तरफ से फंदे बढ़ाएंगे ऐसे किया यहां पर एक फंदा जाली से बढ़ गया उसके बाद हम यह वाले फंदे बुन लेंगे आप देखिए यहां से हम ऐसे इसको घुमा लेंगे तो यहां से यह वाला फंदा एक बढ़ जाएगा दोनों तरफ से ऐसे ही इसको आप बुनते जाना है यहां से कर लिया अब देखिए यहां से हम फिर से ऐसे गुमाएंगे इसको यह देखिए और यहां से इस फंदे को बुन दिया तो यहां पे एक फंदा बढ़ गया अब इसी तरीके से हम यहां पे बना के complete करते हैं फिर दिखाते हैं यह देखिए यहां पे मैंने 22 फंदे तक इसको बना लिया है टेल को आप देखिए यहां से हम सब फंदे बंद कर देंगे आप अगर डोर्मेट बड़ा बना रहे हैं तो फंदे भी आप यहां पे ज़्यादा कर लें आप देखिए यहां से हम फंदे ऐसे क्लोज कर देंगे यह देखिए दो का एक करते हुए बापस उसी फंदे को ऐसे यहां से पूरी रो ऐसे ही बना लेंगे